Hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है वैभव शिवहरे और UPSC UTKARSH के इस यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग ने अपने civil services pre examination, civil services preliminary examination की डेट में परिवर्तन किया है। It is obviously due to some obvious reason because general elections चल रहे हैं और तो उन जनरल इलेक्शंस की वजह से डेट में चेंज किया है। जहां पहले एग्जाम 26 मई 2024 को आयोजित होने वाला था और अब उस एग्जाम की डेट चेंज कर दी गई है। और दोस्तों, डेट चेंज करके किया गया है। अब आपका जो एग्जाम है वो होगा सिक्सटीन्थ ऑफ जून को। तो सिक्सटीन्थ जून two thousand, two thousand twenty four को अब आपका ये एग्जाम होगा, ठीक। जो पहले, जो पहले आपका एग्जाम होने वाला था twenty fourth of, twenty sixth of June, twenty sixth of May को जो एग्जाम होने वाला था वो अब होगा 16 जून 2024 को। दोस्तों, अब आप देखोगे कि तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस तो है नहीं, मतलब 26 तारीख को पहले एग्जाम होने वाला था तो आपको अतिरिक्त समय लगभग आप मान के चलो 15 दिन का अतिरिक्त समय और मिल गया आपको, है ना। और अप्रॉक्स बोल रहा हूँ, 15 दिन का समय आप लोगों को मिल गया। तो अब इन 15 दिन का जो एक्स्ट्रा जो टाइम मिल गया है आपको, इस 15 दिन के एक्स्ट्रा टाइम में क्या करना चाहिए, क्या ऐसी रणनीति, क्या ऐसी स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए जो आपको, जो आपको बेहतर तैयारी और बना सके। और मुझे उम्मीद है कि अभी तक जितने भी एस्पिरेंट हैं, यूपीएससी एस्पिरेंट, जिनको इस बार प्रीलिम्स 2024 देना है, वो अपनी प्रिपरेशन तो कर ही रहे होंगे सब लोग, लेकिन उस प्रिपरेशन के साथ साथ, लेकिन उस प्रिपरेशन के साथ साथ इस बात का भी ध्यान रखना है कि क्या आपने लास्ट मोमेंट में आपने मॉक पेपर सॉल्व किए या मॉक पेपर सॉल्व करने की स्ट्रेटजी थी या नहीं। तो रिमेनिंग जो 20 डेज बचे हैं आपके पास, बाकी के जो आपके पास 20 दिन या 15-20 दिन का जो आपको समय बचा है, इन 15 से 20 दिनों में आपको विशेष रूप से फोकस ये करना चाहिए कि जो पार्ट आपको लग रहा था कि यार मेरा टच नहीं हुआ या कवर नहीं हुआ या जो भी आपने प्लान बनाया था, फॉर एग्जाम्पल अभी आज हैं हम 21 मार्च, ठीक, 21 मार्च, और 21 मार्च, 21 अप्रैल, 21 मई, तो ऑलमोस्ट आपके पास 65 डेज का टाइम था, ठीक। तो पहले 65 डेज तक टाइम था, अब उसमें आपको 15 डेज का टाइम और मिल गया, तो 65 और 15 डेज का टाइम और मिल गया, टोटल आपके पास अभी 80 डेज का टाइम और हो गया, है ना, 80 दिनों का समय मिल गया आपको, है ना। तो ठीक है, हो सकता है कुछ लोग अपने मेंस पर फोकस कर रहे हो, तो कुछ लोगों ने तैयारी शायद नहीं शुरू की होगी। जिन लोगों ने तैयारी नहीं शुरू की थी उनके लिए भी गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो गई है कि उनको 15 दिन का और एक्स्ट्रा टाइम मिल गया। वैसे भी यार आप देखो, जब एग्जाम नज़दीक आता है तो लगता है यार एक हफ्ते का समय और मिल जाता है, या एग्जाम नज़दीक आता है लगता है यार 15 दिन का समय और मिल जाता है, या एग्जाम आता है तो लगता है यार 2 दिन का समय और मिल जाता तो मैं ये भी कर लेता वो भी कर लेता। तो ये जो लास्ट मोमेंट के जो हैपहजार्ड मोमेंट्स आते हैं आखिरी वक्त पे, जो आपको लगता है कि यार ये कर लेते तो ये हो जाता, तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करने का ये सही और सुटेबल टाइम है। तो आप पहले से ही आप 80 डेज का एक स्ट्रैटेजी बनाओ, एक टाइमलाइन फ्रेम करो आप, 80 डेज की आप एक टाइमलाइन फ्रेम कीजिए, ठीक, और उस 80 डेज के टाइमलाइन में, उस 80 दिनों के समय में अब आप डिसाइड करो कि आपको क्या-क्या करना है। तो वैसे तो यूजुअली ऑलरेडी मैंने एक पहले भी एक स्ट्रैटेजी वीडियो बनाया था और उसमें बताया था कि आपको किस तरीके से आपको काम करना है। मुझे अच्छे से याद है 26 जनवरी को मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था इसी चैनल पे और वहाँ मैंने डिस्कशन किया था कि आने वाले 100, 200, 100, 120 डेज की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, ठीक। नाउ अगर हम उसी में और आगे बढ़ें, उसी दिशा में और आगे बढ़ें, तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि बेसिकली अब जो आपके पास समय है, इस समय के दौरान आपको 85 डेज का टाइम है, तो आप इस 85 डेज में अपने जितने भी जो ट्रेडिशनल सब्जेक्ट हैं, जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकॉनमी है, साइंस एंड टेक है, science and tech and general science, history, geography, polity, economy, science and tech, environment, art and culture, plus the very important current affairs, ठीक है। History, geography, polity, economy, science and tech, environment, art and culture, ठीक। ये जो मेजर सेगमेंट है, इन मेजर सेगमेंट में सबसे ज्यादा आपको फोकस किस पर करना है, अभी करंट अफेयर पर फोकस करना है। तो करंट अफेयर पर थोड़ा सा फोकस और ज्यादा करिए, ठीक है। जिन लोगों को लग रहा है कि यार करंट अफेयर, करंट अफेयर करना उतनी टाइम का ही जो टाइम आपने पहले डिसाइड कर रखा। जैसे मान लीजिए अभी 16 जून को एग्जाम होना है, ठीक, 16 जून को एग्जाम होना है, तो आपका करंट अफेयर मान के चलो कि अप्रैल तक का तो करंट अफेयर आपका रेडी होना चाहिए, है ना। अप्रैल तक जो करंट अफेयर है वो आप टिल अप्रैल 2024 तक के जितने भी जो करंट इवेंट्स हैं उससे आप अपडेटेड रहें। कहां से लेकिन, लेकिन इसका आप मान के चलो कि 1.5 ईयर टू 2 ईयर्स, मतलब आप कम से कम 18 से 24 महीने पीछे का मिनिमम 18 मंथ्स तो मान के चलो आप, उससे कम नहीं, मिनिमम, मिनिमम आपको 18 महीने का, मिनिमम आपको 18 महीने का करंट अफेयर तो कवर करके चलना है। तो अभी आप ऑलरेडी करंट, करंट अफेयर प्रिपेयर कर ही रहे होंगे आप, लेकिन मेरा कहना यहाँ पर यह है कि अगर आप जो करंट अफेयर प्रिपेयर कर रहे हैं उसमें से एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है, और महत्वपूर्ण बात यह है कि इस करंट अफेयर वाले सेगमेंट का रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सो, अगर आप प्रॉपर रिवीजन कर किया है आपने इस करंट अफेयर वाले सेगमेंट का, तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन होगा ही होगा, ठीक है। अब बात रही कि यार जीएस के कौन से सब्जेक्ट पर ज्यादा फोकस करना चाहिए, तो मेरा ऐसा मानना है कि जैसे आप देखोगे तो एक ज्योग्राफी एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ज्योग्राफी के साथ साथ एनवायरनमेंट। आप लास्ट ईयर का भी पेपर उठा के देखो, आप प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस करोगे तो ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट से काफी क्वेश्चन पूछे गए, ठीक। तो एनवायरनमेंट में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पिछले 3-4 साल से मैंने जो ट्रेंड एनालिसिस किया है वो करंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं, मतलब स्टैटिक तो है ही है बट स्टैटिक के साथ साथ करंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं। तो मेरा आपसे यही कहना है कि जब आप करंट अफेयर पढ़ोगे तो खासकर जो एनवायरनमेंट में जो घटनाएं घट रही हैं, है ना, उन घटनाओं को जरूर देखते जाओ। अब ये सही समय नहीं है कि अब अगर आपको मान लीजिए प्रीलिम्स देना ही है इस बार, तो this is not, this is not the right time to study current affair from the newspaper, क्योंकि न्यूज़पेपर आप डेली पढ़ सकते हो, आधा एक घंटा अभी भी दो न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए, लेकिन अब ये समय है कि जो भी मंथली कंपाइलेशन है या जो एनुअल कंपाइलेशन है, अलग अलग इंस्टीट्यूट्स की जो मैगजीन आती हैं मंथली और एनुअल कंपाइलेशन की, उस मैगजीन को आप फॉलो करो जिसको आप अभी तक आप फॉलो करते आ रहे हैं। एक या कोई दो सोर्स आप फॉलो कर सकते हैं, बस उसका क्या करना है, आपको मल्टीपल टाइम रिवीजन करना है। कोशिश ये करिए, कोशिश ये करिए कि इन इस लास्ट मोमेंट में एग्जाम के जब सत्तर अस्सी दिन बचे होते हैं तो अपना जो सिनॉप्सिस है, अपना जो सिनॉप्सिस है, इस सिनॉप्सिस को अच्छे से और तैयार कर लीजिए, ताकि लास्ट मोमेंट में जिसको हम कहते हैं ना पीटी फैक्ट्स, पीटी फैक्ट्स, तो आप एक फैक्ट की शीट बना लीजिए, ठीक है, जहां जहां से भी आप जो घटनाएं पढ़ रहे हैं उसकी फैक्ट की शीट बना लीजिए। एक मेरा और सजेशन है जो शायद आप लोगों के लिए कारगर रहे, क्योंकि जो उनको जिनको मैंने अभी तक सजेस्ट किया उनको काफी उनको बेनिफिट हुआ, और वो ये कि जो भी आप मॉक पेपर सॉल्व कर रहे हो कहीं से भी, जहां कहीं से भी आप मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे हैं, आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जैसे मान लीजिए आपने अपकमिंग डेज में 30 टू 40 टेस्ट पेपर सॉल्व किए इंक्लूडिंग सीसैट, 30 टू 40 आपने पेपर सॉल्व किए इंक्लूडिंग सीसैट, तो आपको हर एक क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस भी करना है। अगर नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कर दीजिए, और उस एनालिसिस में जो क्वेश्चन आपसे नहीं बने, है ना, जो क्वेश्चन आपसे गलत हो रहे हैं ना, तो उसके जो इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स हैं वो आपकी कॉपी में नोट्स के फॉर्म में होने चाहिए। फैक्ट्स नोट्स उसको बोलोगे आप, है ना। जो फैक्ट आपसे नहीं बन रहे हैं, जब जहां पर क्वेश्चन गलत हो रहा है, जो कॉन्सेप्ट आप बार बार जहां पर गलती हो रही है, एक तो उसका रिवीजन करो, प्लस उसका रिवीजन करने के साथ साथ आप उसका एनालिसिस कीजिए, ठीक, एनालिसिस कीजिए और साथ में एक फैक्ट की एक शीट जरूर बना लीजिए, ताकि लास्ट मोमेंट में जब आखिरी के 10-15 दिन रह जाएंगे तो आप उसका अच्छे तरीके से रिवीजन कर सको, चाहे वो ज्योग्राफी से संबंधित, चाहे वो ज्योग्राफी से रिलेटेड कोई डेटा हो, है ना, चाहे वो इकोनॉमी, बजट, इकोनॉमिक सर्वे का से रिलेटेड कोई डेटा हो, या फिर वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट डेटाज हो, है ना, तो इन सबको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक। या फिर मान लीजिए साइंस एंड टेक में कोई घटनाएं घट रही हैं, उससे रिलेटेड कोई डेटा है या कोई गवर्नमेंट स्कीम है, क्योंकि गवर्नमेंट स्कीम से भी क्वेश्चंस करंट अफेयर वाले सेगमेंट में गवर्नमेंट स्कीम से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप एक फैक्ट शीट अपनी जरूर तैयार कर लीजिए। इसके बाद एक और मेरा बड़ा महत्वपूर्ण सजेशन ये है कि भाई साहब सीसैट को नहीं छोड़ना है यार, है ना। सीसैट जो कि मैं देख रहा हूं कि पिछले करीब दो साल से, दो साल इनफैक्ट तीन साल से, मतलब 2021, 22, 23, तीन साल का पेपर उठा के देखो तो सीसैट में लोगों को काफी हद तक डिफिकल्टी हो रही है, है ना। तो इस डिफिकल्टी को, जो सीसैट में आपको जो डिफिकल्टी हो रही है, इसको दूर करने के लिए निश्चित रूप से आपको इसमें बहुत ज्यादा अभ्यास की आवश्यकता है।
है ना। अब आप ये देखो कि सी सैट का कौन सा ऐसा सेगमेंट है जो आपके दायरे में है, यानी सी सैट में कौन सा ऐसा सेगमेंट है जिसको लगता है कि यार ये मेरा जोन है, कंफर्ट जोन है, यहाँ पर अगर मैंने एफर्ट डाल दिया तो मैं अच्छे से कर पाऊंगा। वो रीजनिंग भी हो सकता है, वो मैथमेटिक्स भी हो सकता है, वो इंग्लिश के जो कॉम्प्री जो कॉम्प्रिहेंशन जो आते हैं, हिंदी वाले जो कॉम्प्रिहेंशन आते हैं वो भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है वो, है ना। तो मेरा ये सजेशन है कि आप उसकी प्रैक्टिस जरूर कीजिए जितना आप जीएस पर फोकस कर रहे हैं, क्योंकि मैंने देखा है अभी पिछले तीन तीन सालों में, लगभग दो तीन सालों में, कि लोगों का जीएस का पेपर तो क्वालिफाई हो रहा है, है ना, जीएस का कट ऑफ, जीएस में जो उनके मार्क्स हैं वो कट ऑफ से ज़्यादा है, लेकिन बेचारे सी सैट में वो 67, 65, 63, 64 के आसपास ही है, या 67 से कम है, मतलब जो डिजायर्ड जो नंबर है उस डिजायर्ड नंबर के पास नहीं पहुंच पा रहे हैं। किसी का 60 है, किसी का बासठ, तिरसठ, इस तरीके से हो रहा है। तो इस चीज़ को अवॉइड करना है आपको। तो इसको ये ना हो, ऐसी समस्या ना हो, उसके लिए आपको अच्छे तरीके से सी सैट की प्रैक्टिस करनी है। जितना आप जीएस पर फोकस कर रहे हैं, मैं कहूंगा उतना ही नहीं, लेकिन उससे थोड़ा सा कम जरूर आप सी सैट पर फोकस जरूर करिए। आप देखिए कि कहां आप ज़्यादा बेहतर कर सकते हो। आप कॉम्प्रीहेंशन में ज़्यादा अच्छा कर सकते हो नंबर एक, या फिर आप मैथ्स वाले सेगमेंट में ज़्यादा अच्छा कर सकते हो, या फिर आप रीजनिंग वाले सेगमेंट में ज़्यादा अच्छा कर सकते हो। कहाँ ज़्यादा बेहतर कर सकते हो आप, है ना। जहां आप ज़्यादा बेहतर कर सकते हो उसको पकड़ो और कोशिश करो कि भाई मुझे हर हालत में सी सैट में 80 क्वेश्चन आते हैं और सी सैट में मुझे कम से कम 80 क्वेश्चन, 200 नंबर का पेपर है और मुझे एट एनी कॉस्ट 80 टू 85 तो स्कोर करना ही करना है। इतना टारगेट लेके चलो आप। इतना अगर आप 80-85 मार्क्स का टारगेट लेके चलोगे तब जाकर आपका ठीक प्रकार से बात बन पाएगी। 75-80 के आसपास तब जाके लटकोगे, है ना। सी सैट के पेपर को सॉल्व करते वक्त इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान देना है। जैसे हम जीएस में तो हम सजेस्ट करते हैं कि भाई जीएस वाले पेपर में जो प्रीलिम्स में जीएस का जो पेपर, उसमें तो हम सजेस्ट करते हैं कि आपको जीएस के पेपर में मैक्सिमम अटेंड करना है, 85 टू 90 क्वेश्चन तक आपको अटेम्प्ट करना है लॉजिकली, बट तुक्का लगा के नहीं, प्योर तुक्का लगा के नहीं, है ना। लेकिन सीसैट में ऐसा नहीं, सीसैट में ऐसा नहीं है। सीसैट में जहां पर आप श्योर हो, जहां पर आप कॉन्फिडेंट हो कि भाई मुझे ये क्वेश्चन बन रहा है, उसी क्वेश्चन पर ही हाथ लगाओ और उसी क्वेश्चन को करो। अननेसेसरी सीसैट में आपने ये प्रैक्टिस करने की कोशिश करी कि यार डिलेमा में है या हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, इस तरीके से आपने किया तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, है ना। तो सीसैट में जहां आप श्योर हो केवल उन्हीं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो, है ना। अननेसेसरी ज्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के चक्कर में नेगेटिव मार्किंग होगी तो सीसैट में आप फेल हो जाओगे। तो इस सीसैट में इस बात का विशेष ध्यान रखना है। जीएस में तो चलेगा, 85 टू 90 तक लोग अटेम्प्ट करते हैं जो थोड़ा सा कॉन्फिडेंट होते हैं, ठीक है, और उनको उनका पॉजिटिव और उन लोगों को उसका पॉजिटिव रिजल्ट भी मिलता है। लेकिन सीसैट में मैं ऐसा बिल्कुल भी सजेस्टेबल नहीं है कि आप अननेसेसरी आप 80 में से पता चला आपने 65 70 तक अटेम्प्ट कर दिया और पता चला बाद में बहुत सारे क्वेश्चन गलत हो गए तो नेगेटिव मार्किंग की वजह से आप सीसैट में हो गए बाहर, तो जीएस में आपकी जो इतनी मेहनत थी वो सब खराब हो जाएगी। और ध्यान रखना, प्रीलिम्स जब तक क्वालिफाई नहीं होगा मेंस देने का मौका नहीं मिलेगा। तो भले ही मेंस की तैयारी कितनी भी अच्छी कर रखी हो, लेकिन दोस्तों प्रीलिम्स पर अब समय आ गया है फोकस करने का, जो कि ज़्यादा समय आप लोगों के पास नहीं बचा है। तो प्रीलिम्स पर फोकस करिए, जीएस और सीसैट दोनों को साथ में लेके चलिए, ताकि आप 16 जून के पहले ठीक तरीके से प्रिपेयर हो सकें। करंट अफेयर्स पर अच्छे से फोकस करिए। दो से तीन बार आपका, तीन से चार बार मैं कहूँगा आपका अभी तक रिवीजन हो जाना चाहिए कम से कम। आप तो आप तो मैं कहूँगा यही मान के चलो कि आपकी जो डेडलाइन है वो 26 मई है। आप भूल जाओ 16 जून को, आप 16 जून को भूल जाओ कि 16 जून को आपको एग्जाम होना है या एग्जाम आपका पोस्टपोन हो गया, फॉरगेट अबाउट दैट. आप तो सिर्फ और सिर्फ अपने एग्जाम का जो प्रीवियस डेट था उसी डेट पर स्टिक रहो कि यार पहले भी मेरा एग्जाम 26 मई को था, अभी भी मेरा एग्जाम 26 मई को है। आप देखना अगर आपके दिमाग में वही इमेज रहेगी, वही एक फिगर रहेगा 26 मई वाला, तो निश्चित रूप से आप देखना कि एग्जाम के फाइनल एग्जाम से पहले आप चार पांच दिन पहले अपनी तैयारी से फ्री हो जाओगे और आपको लगेगा यार कि मैंने एकदम लगभग सब रिवीजन कर लिया है और अब मुझे कुछ और चीज़ों पर फोकस करना चाहिए, जो जो मेरी कमी कमियां हैं, कमजोरियां हैं, उन सब चीज़ों पर आप देख सकते हो उसको दोबारा। या 26 मई को अगर आप डेडलाइन सेट करोगे तो उसके बाद फिर भी आपको कम से कम एक 10 से 15 दिन का समय मिल जाएगा, जहां एक बार फिर से आप अपना फाइनल टचअप दे सकते हो अपने अलग-अलग सब्जेक्ट्स को। ठीक है, तो ये मेरा सजेशन था छोटा सा, मैंने आप लोगों को बता दिया। और दोस्तों इसके अलावा एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन ये भी है कि आज है 21 तारीख, और दोस्तों 21 तारीख 21 मार्च से शुरू हो रहा है उत्कर्ष सिविल सर्विसेज के द्वारा होली हंगामा ऑफर। और दोस्तों इस होली हंगामा ऑफर में आप लोगों को उत्कर्ष एप्लीकेशन पर, उत्कर्ष एप्लीकेशन पर यूपीएससी के सभी कोर्सेज पर 90% तक का डिस्काउंट मिल रहा है। प्लस 90% के डिस्काउंट के साथ साथ आपको सभी कोर्सेज पर तीन महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी मिल रही है। दोस्तों यूपीएससी के सभी कोर्सेज यहाँ के विषय विशेषज्ञ शिक्षकों के द्वारा तैयार किए जाते हैं, ठीक, उनके द्वारा यहाँ पर पढ़ाया जाता है ताकि आपको उचित मार्गदर्शन मिले। और एक बहुत अच्छा मौका है इस होली हंगामा ऑफर में कोर्स परचेज करने का, क्योंकि आप घर बैठे अपनी किफायती दाम पर घर बैठे गुणवत्तापूर्ण शिक्षकों के माध्यम गुणवत्तापूर्ण तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि सभी शिक्षक यहाँ पर अपना हंड्रेड परसेंट देके पढ़ाते हैं। ठीक, तो किफायती और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा घर बैठकर करने का एक बहुत बेहतर मौका है। सभी कोर्सेज पर उत्कर्ष एप्लीकेशन में यूपीएससी के सभी कोर्सेज पर 90% का डिस्काउंट चल रहा है, साथ साथ तीन महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। पर ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये इस कोर्स में या यूपीएससी के किसी भी कोर्स में एनरोल करने की लास्ट डेट 28 मार्च की, चूंकि ये होली हंगामा ऑफर 28 मार्च के बाद समाप्त हो जाएगा। तो आज से ये ऑफर शुरू हो चुका है, 21 मार्च है और बड़ा आज एक इंटरेस्टिंग डे भी है, क्योंकि मैं ज्योग्राफी का टीचर हूं, तो आज है आपका इक्विनॉक्स, ठीक है। और इस इक्विनॉक्स इस इक्विनॉक्स में आज जिस हम कहते हैं कि जब सूर्य विषुवत रेखा पर लंबवत चमक रहा होता है, जहां दिन और रात की अवधि एकदम बराबर होती है, ठीक है। चलिए इसी के साथ मैं इस सेशन को समाप्त करता हूं और इस ऑफर को जरूर ध्यान में रखिएगा ताकि आप कम दाम पर कोर्स अवेल कर सकें और अपनी तैयारी को शानदार और बेहतर बना सकें। तो अभी डाउनलोड करिए उत्कर्ष एप्लीकेशन और जिस कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं उस कोर्स में एनरोल करके अपनी तैयारी को शानदार और बेहतर बनाइए। Thank you so much everyone, take care, happy Holi.